हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबिपी लाइव एड कल से लेके आज तक थोड़े से केसे लगता है जादा बढ़ गए हैं आज के मताबिक अभी तक 219 पेशेंट्स कोरोना के दिल्ली में हैं इनमें 51 केस विदेशों से आई हुए लोगों के हैं जो विदेशों से कोरोना लेके आए थे विदेशों से ही बिमारों के आए थे 108 केस मरकज के हैं जो कि निजामोदीन में मरकज से लोग निकाले गए उनके 108 उनमें बिमारें 39 केस वो हैं जो विदेशों से आए थे और उनके परिवार वालों को 39 उनके परिवार वालों को कोरोना हो गया और चार लोगों की डेथ हो चुकी है कल तक दो लोगों की डेथ थी आज दो लोगों की और हो गई है चार लोगों की डेथ हो गई है यह जो दो लोगों की डेथ हुई है आज यह उन में से हैं जो मरकज से निकाले गए थे उन में से दो लोगों की डेथ हो गई है जितने भी पेशेंट्स अब हमारे हॉस्पिटल्स में हैं जो 219 पेशेंट्स हैं 208 रह गए क्योंकि उसमें से 6 पेशेंट्स डिस्चार्ज हो गए एक पेशेंट बाहर चले गए थे और 4 की डेथ हो गई 208 patients अभी hospitals में हैं जिसमें से एक ventilator पर है तो जैसे रोज मैं जब बताता हूँ तो ये एक ventilator पर कुछ दिनों से है और मैं उमीद करता हूँ ये ठीक हो जाएंगे और 5 oxygen पर है 202 बिल्कुल stable है मुझे उमीद है कि ये सभी लोग ठीक हो जाने चाहिए इस समय जब ये मैं सारा डेटा बताता हूँ आप लोगों को रोज इसमें दो चीजें ऐसी हैं जो कि मेरे लिए चिंता जनक है जिनके बारे में मैं ज़्यादा चिंता करता हूँ एक क्या करोना आम लोगों में फैल रहा है और दूसरा कितनी डेथ होई इस डेटा को देखते वे 29 लोग मैंने बताया कि ऐसे हैं जो कि जो लोग विदेशों से करोना लेके आए थे और उनके परिवार के लोगों को करोना हो गया 29 ऐसे हैं ये 29 की फिगर कई दिनों से सेम चल रही है ये नहीं बढ़ी तो इसका मतलब अभी तक दिल्ली में करोना फैल नहीं रहा यहां तक कि जो लोग मैंने बताया 51 लोग ऐसे हैं जो कि विदेशों से आए थे उनके भी परिवार वालों को सब को नहीं हुआ केवल 29 लोगों को हुआ है तो अभी दिल्ली में करोना फैलना चालो नहीं हुआ इस पूरे डेटा से ये एक अच्छी बात निकलती है कितनी डेथ हो रही है जो मरकस से निकल के आए हैं लोग वो थोड़े सीरियस नज़र आ रहे हैं उन में से दो लोगों की आज डेथ हो गई बाकी लोग जितने पेशेंट्स हैं वो स्टेबल नज़र आ रहे हैं मरकस से 2346 लोगों को निकाला गया था जिसमें से 1810 लोगों को कौरेंटाइन में भेजा गया है 536 लोगों को अस्पतालों में भेजा गया है तो 2346 लोगों को जो भेजा गया है उनका हम लोगों ने ताकि स्टेटस पता चले उनका एक साथ हम टेस्ट करवा रहे हैं और अगले एक दो दिन में हो सकता है कि इन में से कई लोग कोरोना के पेशेंट्स नजर आएं तो हो सकता है अगले एक दो दिन के अंदर हमारा पेशेंट्स का डेटा दिल्ली का शूट अप करेगा दिल्ली में इस वक्त हम टोटल 2943 लोगों को कौरिंटाइन किया हुआ है जिसमें से जैसा मैंने बताया 1810 लोग मरकज के हैं और 1133 जो विदेशों से आई हुए लोग है तो 2943 लोगों को हमने कौरिंटाइन किया हुआ है और 21307 लोगों को हम लोगों ने self quarantine के लिए बोला हुआ है अपने अपने घरों में quarantine के लिए बोला हुआ है कल से जो गरीबों को बे सहारा लोगों को जिन लोगों को करोना की lockdown की वज़े से सबसे ज़्यादा मार पड़ी है जिन लोगों के घर में खाने को भी नहीं है ये मौका है जब हर सरकार को हर जिम्मेदार सरकार को ऐसे अपने गरीब लोगों की मदद के लिए सामने आना चाहिए इसमें ना केवल सरकार बलकि बहुत सारी समाज सेवी संस्थाएं बहुत सारी समाजिक संस्थाएं धार्मिक संस्थाएं सब लोग इसमें मदद कर रही हैं इंजियोज बहुत सारी मदद कर रही है तो अब कल कल 6,208,00 लोगों ने लंच किया था जो हमने सेंटर खोले हैं अब दिल्ली में जगे जगे बहुत जगे सेंटर खुल गए हैं दिल्ली के अंदर मैं उमीद करता हूँ कि धिरे धिरे इतने खुल जाएंगे कि आपके वाकिंग डिस्टंस के अंदर एक सेंटर होगा आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कल 6,208,00 लोगों ने लंच किया था और 5,95,760 लोगों ने डिनर किया था तो लगबग 6,00 लोगों ने लंच किया लगबग 6,00 लोगों ने डिनर किया था अब हमने इतना जादा capacity बढ़ा दिया कि अगर 10 लाख लोगों तक भी लोग लंच या डिनर करना चाहें तो 10 लाख लोग लंच कर सकते हैं, 10 लाख लोग डिनर कर सकते हैं, अब किसी भी व्यक्ति को जो भी खाना खाने के लिए आएगा उसको वापस भूखिन, खाली हाथ न भी बेज़ा जाएगा, हर व्यक्ति के लिए अब लंच और दिनर का इंतिसाम है, इतना जादा इंतिसाम कर दिया कि अब हमारे पास spare capacity है, मेरे पास कुछ दिनों से आटो वालों के, टैक्सी वालों के, आर टीवी वालों के मेसिजज आ रहे हैं, फोन आ रहे हैं कि हम लोग भी बिल्कुल भुखमरी के कगार पे हैं, हम लोग भी सारी हमारी रोजी रोटी बंद हो गई है, और सीम साहब आप तो हमारे इतने चहेते हैं, आप हमारे लिए कुछ नहीं करेंगे क्या, मैं उन्हें कहना चाहता हूँ कि आप सब लोग मेरे भाई की तरह हैं, और ऐसा का एक एक व्यक्ति मेरा अपना है, और मैं किसी भी व्यक्ति को भुखमरी की वज़े से नहीं छोड़ूँगा, तो जैसे दूसरे सब का हम लोग अभी तक मदद करते आएं, आटो, आर टीवी, ग्रामीन सेवा, टैक्सी, और भी जितनी पब्लिक ए रिक्षा, जितने पब लोगों के बैंक अकाउंट नंबर्स नहीं हैं हमारे पास, तो वो नंबर्स कैसे लिए जाएं, उसकी सारी व्यवस्था की जा रही है, तो सब के अकाउंट में पांच-पांच हजार रुपे सरकार की तरफ से आपके मदद के लिए डाले जाएंगे, ये बड़ा कठिन समय है, जब पूरा देश और पूरा विश्व इसमें हमारी से जूज रहा है, और इसके सबसे ज़्यादा मार गरीबों को पड़ी है, जिनकी रोजी रोटी भी चली गई है, और उनके पास अपने बैंक अकाउंट में कुछ पैसे नहीं होते कि अपने बच्चों को खिला सकें ऐसे वक्त में, तो हमारी किसी भी जिम्मेदार सरकार की जिम्मेदारी है कि अपने गरीबों का ख्याल रखे, तो आप सभी के अकाउंट में पांच-पांच-चाजार रुपे डाले जाएंगे, लेकिन इसमें लगबग हफता-दस दिन लग सकते हैं, थोड़ा सा सबर रख सकता है, तो उसका थोड़ा सा सम, वो रखना, कल अमरीका के राश्रकती डोनाल्ड ट्रम्प साब का एक बयान आया था, उन्होंने लिखा था कि हो सकता है, एक लाख से धाई लाख लोगों के बीच, अमेरिका के लोगों के जान चली जाए, तो आप सोच सकते हो कि कितनी भ लिक्सित देश है, जहां पे कि सबसे अच्छी स्वास सोधाय होंगी, वहां के राश्रपती कह रहे हैं कि एक से धाई लाख लोगों की जान जा सकती है, तो इसलिए मेरी आप सब लोगों से विंती है, प्रधान मंत्रीज ने ये लॉकडाउन का जो ऐलान किया है, ये बेह हमारी ही भलाई के लिए हैं, देश की भलाई के लिए हैं, लोगों की जान बचाने के लिए हैं, एक कहानी कही जाती है कि एक बार बिधुर ने युधिश्ठर से पूछा कि अगर जंगल में आग लग गई, तो कौन मरेगा और कौन बचेगा युधिश्टर ने जवाब दिया कि जो सबसे ताकतवर जानवर है शीर है, चीता है हाथी है ये सब मर जाएंगे जो सबसे तेज दोड़ने वाले जानवर है हिरन है, खरगोश है ये सब मर जाएंगे तो फिर उन्हें पुछे कौन बचेगा उन्हें को जो अपने बिल में रहने वाले जानवर हैं, वो बचेगे तो ये कौरोना भी एक तरह से जंगल में आग की तरह है जो जो अपने घर में रहेंगे वो स्वस्थ रहेंगे आप सब लोग स्वस्थ रहें यही मेरी प्रभु से कामना है आज राम नम्मी का दिन है, राम नम्मी के अफसर पे आप सब लोगों को बहुत बहुत दिल से मैं बधाई देता हूँ, मंदिर तो आप नहीं जा पाएंगे, लेकिन अपने घर में रहके राम नम्मी मनाईएगा, और आज राम नम्मी के दिन एक चीज ध्यान रखिएगा, आज प्रण कीजेगा, आपके गली महले पडोस, आस पडोस में कोई भूखा ना रहे, ये सबसे अच्छा तरीका होगा, राम नम्मी मनाने का, जब तक लॉकडाउन है, आप कसम खालीजे कि आपके पडोस में कोई भूखा नहीं रहेगा, बहुत बहुत शुक्रिया, ABP News आपको रखे आगे